सुबा का मन्ना 8 जैनवरी 2021 शलोम शलोम जिसका मन्न तुझ में दीरस दरे हुए है उसकी तुम पूरन चांती के साथ रक्षा करता है क्योंकि वे तुझ पर बरोसा रखता है जो शाया 26 सद्याई का तीसरा वचन पूरन चांती शब्द का अर्थ मूल इबरानी भशा में शलोम शलोम है जिसका अर्थ दुगनी शांती जा दुगना स्वस्त है जदी आपका मन्न प्रभू पर कैंदरी थै जा जब आप प्रभू पर बरोसा रखने है तब प्रभू आपको शलोम शलोम में रखेगा जिसका पूरण शांती जम पूरण स्वस्त है जदी आपका मन प्रभू पर ना रहकर हमेशा आपकी समस्यों पर बना रहता है तो आप हमेशा चिंता करते रहेंगे फिर भी जदी आपकी आत्मिक आँखे हमेशा प्रभू पर लगी रहती है तो आप सर्वना पूरण शांती और तसल प्रमेशे लोगों के विचार आपको ड्राएंगे फिर भी जदी आप परमेशे पर बरोसा रखते हैं अथात आपका मन प्रबु पर बना रहता है तो प्रबु ना केवल आपको चंगा करने में प्रन्तु पूरण शांती पूरण स्वस्थ देने में भी सामर्ती है परमेशे के प्रिये बच्चे आप जे कह सकते हैं कि आप परमेशे पर बरोसा रखते हैं प्रन्तु आपका मन चंटा करता हुआ इदर उदर बटक रहा होगा और आपका मन आपकी समस्यों पर ही टिका होगा परमीशे का वचन क्या कहता है किसी भी बात की चेंता मत करो प्रंतु हर एक बात में तुमारे नवेदन प्रातना और विंती के द्वारा धन्यावाद के साथ परमीशे के समख उपस्तित किया जाए तद परमीशे की शांती जो समख से बिलकुल परे है तुमारे हिर्दे और तुमारे विचारों को मसी येशिय में सुरक्षित रखेगी फिल्पियों चारदेकर शे और साथ वचन जेवचन ऐसे ही कहता है कि सारी प्रात्मों का जैसे आप उत्तर चाते हैं वैसा ही मिलेगा प्रंतो जदी आपको विश्वाश है कि परमीशे आपके चंताओं से ग्यात है तब आपके मन में शांती रहेगी आपका परमीशे आपके समस्यों से बढ़ा है और वै इतना महान और भुद्धी मान है कि आपके सारी समस्यों के लिए उसके पास पूरण हल है हाँ पूरण रूप से पहले से भी अधिक उस पर बरोसा रखना ऐसे ही आगे बढ़ना पिता के प्रेमे सचेत शांत आनदमी सुबा का मना गौड बलेस च्यू